मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल dastak media. मैं VINOD SHUKLA आपको सुना रहा हूं बाबा नीब करोरी की अद्भुत गाथाएं। अद्भुत गाथाओं की श्रृंखला में हम आपको आज लिए चलते हैं neem krori dham और एक बड़ा रहस्योद्घाटन। बड़ा इसलिए कह रहा हूं कि अभी तक साहित्य जो मैंने पढ़ा है उस साहित्य में कहीं उल्लेख नहीं है इस घटना का। और माना जाता है कि बाबा नीम करोरी ने 1935 जब मानव देह में लीला चल रही थी तो 1935 में neem krori dham से चले गए थे। इसके बाद वो neem krori dham कभी नहीं आए, ऐसा लोगों ने कहीं कहीं वर्णन किया है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे, प्रमाणन है उसका, कि महाराज जी सशरीर एक बार पुनः neem krori आए थे। है ना बड़ा रहस्य उद्घाटन। ये रहस्य खोला है डॉक्टर गुप्ता ने, जो फरजाना आगरा में रहते हैं, फरजाना बाग में आगरा में रहते हैं, और उनसे महाराज जी का बड़ा सीधा संबंध है, क्योंकि उनके जो पिता का जन्म हुआ है वो महाराज जी के आशीर्वाद से हुआ। मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले चलता हूं। पीछे इसलिए ले चलता हूं कि उनसे संबंधित मैंने कई कथाएं सुनाई, और महाराज जी जिस समय neem krori dham में रहते थे तो महाराज जी का तो टहलना, चलना फिरना, लोगों के घरों पर जाना, ये सब कुछ चलता रहता था। तो नीम करोरी गांव के एक साहूकार या सेठ कहिए या यूं कहिए कि एक बनिया, है ना, बनिए बिगड़िए मत, है ना, इस कास्ट में यही कहते हैं। तो नाम बुद्धसेन गुप्ता। बुद्धसेन गुप्ता neem krori गांव के निवासी। हमने आपको उनका मकान भी दिखाया था, उनसे संबंधित कथाएं भी सुनाई थी। और मैं जब कभी आपको neem krori dham से लाइव दर्शन कराता हूं तो आपको एक वहां कुआं दिखाता हूं, फोटो देख लीजिए जिस पर ढक्कन लगा हुआ है, है ना। ये neem krori dham के आंगन में है बीचों बीच, और वहां पर बुद्धसेन गुप्ता का संबंध है। बुद्धसेन गुप्ता धन धान्य से परिपूर्ण थे, पर उनके बेटा नहीं था, संतान सुख नहीं था।
तो अब महाराज जी से उन्हें प्रार्थना की तो 60 यानी 60 वर्ष की उम्र के बाद उनके बेटा हुआ था। और बेटा रामसेवक गुप्ता के नाम से आप परिचित हैं, क्योंकि बहुत कथाओं में नाम ले चुका हूं, और उन्हीं के पुत्र हैं ये गुप्ता, मिस्टर गुप्ता, डॉक्टर गुप्ता, जो इस समय आगरा में रह रहे हैं। उन्होंने बताया था कि जिस समय उनके बाबा का देहांत हुआ, 1935 में महाराज जी चले गए और 1935 के बाद बुद्धसेन गुप्ता का देहांत हुआ, अनंत यात्रा पे गए। उस समय महाराज जी सशरीर नीम करोरी आए और उनके घर पर गए थे। शोक संवेदना व्यक्त की थी, क्योंकि उनके बहुत प्रिय भक्तों में से बुद्धसेन गुप्ता रहे। और ऐसे नाम जिनके चर्चा मैं कहूं या जिनका वर्णन कहूं या जो नेपथ्य में चले गए हैं, जब कोई सामने आता है तो मैं चाहता हूं कि इस उन तथ्यों से हम सब वाकिफ हों। इसी श्रृंखला के अंतर्गत मैं बुद्धसेन गुप्ता के माध्यम से, यानी उन्हीं की ये कथा है कि जब वो अनंत यात्रा पर गए तो महाराज जी आए, उस घर में खाट पर बैठे, उनकी पत्नियों को चौंक गए ना, हाँ उनके दो पत्नियां, तो दोनों को उन्होंने ढाढ़स बंधाया, थोड़ा सा जल ग्रहण किया उनके आंगन में बैठ के, कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये कहने के बाद वो वहां से चले गए। 1935 के बाद उनके सशरीर आने की कोई घटना अभी तक नहीं मिली थी। ये घटना आपको मैं बता रहा हूं कि जब उनके भक्त गोलोक धाम को चले गए और वहां उनके परिवार को ढाढ़स बंधाने के लिए महाराज जी उस गांव में आए। उन पर इतनी कृपा है आज भी उनके नाती पंती है ना बुद्धसेन जी के बहुत से शब्द हैं, कुछ फॉरेन में पढ़ रहे हैं, विदेश में पढ़ रहे हैं। मैं इन गुप्ता जी से भी मिलवाऊंगा, आगरा में जाऊंगा और उनसे सारी बात आमने सामने बैठ के आपको सुनवाऊंगा। लेकिन ये एक विशेष बात थी, अभी तक हर जगह यही प्रमाण मिला कि महाराज जी 1935 के बाद सशरीर नहीं आए, लोगों ने देखा नहीं, लेकिन बुद्धसेन गुप्ता के गोलोक वास होने पर आप नीम करोली धाम आए और लोगों को दर्शन दिए। ठीक है ना। और भी ऐसी बातें लेकर मैं आपको बताता रहूंगा, क्योंकि बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कहीं उल्लिखित नहीं हैं, और अगर ऐसी बातें मिलेंगी आपको बताना मेरा नैतिक धर्म है। आज चलते हैं।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे अपडेट वीडियो।